जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस प्लेटफॉर्म पर। आज मैं लेकर आया हूँ Army gd Exam के अंदर आने वाले मैथ के मिक्स पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये इस टाइप के क्वेश्चन बार बार Army Exam के अंदर पूछे जाते हैं। तो अगर आप इंडियन आर्मी के एग्जाम की तैयारी करते हो तो ये पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप नए हो हमारे यूट्यूब चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना पहला क्वेश्चन है कि किस संख्या का तीस परसेंट का पंद्रह परसेंट अट्ठारह है, तो वह संख्या क्या है। ठीक है, तो यहाँ किसी संख्या का मतलब उस संख्या को क्या मान लेते हैं, एक्स का तीस परसेंट का पंद्रह परसेंट बराबर है अट्ठारह। ठीक है, तो यहाँ देखो का का मतलब क्या होता है, गुणा, और प्रतिशत का आधार सौ, तो हो जाएगा एक्स इंटू तीस बटा सौ इंटू पंद्रह बटा सौ बराबर में है अट्ठारह, और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो जहाँ से बराबर का सिंबल है वहाँ से, क्योंकि गुणा अगर बिनों के बीच में गुणा आता है तो हमेशा वज्र गुणा होता है। तो एक्स के साथ क्या अपने पास तीस और पंद्रह थी हो जाएगा अपने पास एक्स इंटू तीस इंटू पंद्रह बराबर में सौ इंटू सौ इंटू अट्ठारह, और ये दोनों गुणा में कहाँ चले जाएंगे, भाग के अंदर। अब इसमें से जो कट रहा है उसको काट दो। ठीक है, सबसे पहले जीरो से ये जीरो कट गया, तीन का भाग अठारह में छः बार। ठीक है, और पाँच से कट रहा है, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूना दस, और तीन का भाग छः में दो बार, दो दूना चार, और चार को सौ से गुणा किया तो चार सौ, यानी वह संख्या क्या हो जाएगी चार सौ। डी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि दो कारें बराबर दूरी को क्रमशः पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा और सोलह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय करती है। यदि एक सोलह मिनट पीछे छूट या पीछे पहुंचती है तो बीच की दूरी कितनी है। ठीक है, देखो यहाँ पर दोनों की दूरी समान है। ठीक है, तो हम दूरी को क्या मान लेते हैं, दूरी को मान लेते हैं एक्स। ठीक है, और चाल जो है इनकी, पहले की चाल है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरे की चाल है सोलह किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, और इन दोनों के बीच में जो समय का अंतराल है वो कितने मिनट का है, सोलह मिनट का। ठीक है, अब समय क्या होता है, हम दूरी के अंदर अगर हम भाग देते हैं चाल का तो क्या आता है हमेशा समय। तो देखो पहली गाड़ी का जो समय है वो क्या हो जाएगा, दूरी अगर उसकी एक्स है और चाल पंद्रह है तो समय क्या हो जाएगा एक्स बटा पंद्रह, और दूसरी गाड़ी की दूरी एक्स है और चाल सोलह है। ठीक है, तो दोनों दूसरी गाड़ी का समय क्या हो जाएगा एक्स बटा सोलह, और इन दोनों का जो अंतर है, डिफरेंस है, वो कितने मिनट का है, सोलह मिनट का। अब देखो अंतर जो समय है वो मिनट में है, तो मिनट का आधार आएगा साठ, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, और यह जो चाल है वो किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है। अब इसको सरल कर लो, और सरल करने के लिए क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं। ठीक है, तो पंद्रह, सोलह और साठ का जो एलसीएम है वो कितना होता है, दो सौ चालीस। पंद्रह का भाग दो सौ चालीस में जाता है सोलह बार, और सोलह को एक्स से गुणा किया तो सोलह एक्स माइनस सोलह का भाग दो सौ चालीस में पंद्रह बार, और पंद्रह को एक्स से गुणा किया तो पंद्रह एक्स बराबर साठ का भाग दो सौ चालीस में चार बार, और चार को सोलह से गुणा किया तो चौंसठ। ठीक है, सबका एक साथ एलसीएम लिया, एलसीएम कट गया। सोलह एक्स में से पंद्रह एक्स गया तो एक्स बराबर चौंसठ, और एक्स किसको माना था हमने, दूरी को, तो कुल दूरी कितनी है चौंसठ किलोमीटर। ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन अपना कि वे छोटी से छोटी संख्या जिसे 12, 15, 20 और चौवन से भाग देने पर प्रत्येक दशा में चार शेष बचे। देखो छोटी से छोटी संख्या की बात कर रहा है तो सबसे पहले हम 12, 15, 20 और चौवन का एलसीएम निकालेंगे, ठीक है। छोटी से छोटी संख्या में हमेशा एलसीएम निकलता है। तो यहाँ दो का भाग देखो छः, पंद्रह में नहीं जाता है, बीस में दस बार और चौवन में सत्ताईस, ठीक है। फिर दो का छः में तीन बार, पंद्रह में नहीं जाता है, दस में पाँच बार और सत्ताईस का सत्ताईस। फिर तीन का जा रहा है एक, पाँच, पाँच और नौ। फिर तीन का एक, पाँच, पाँच और तीन। अब जाएगा तीन का एक, पाँच, पाँच, एक और लास्ट में पाँच का एक, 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 ठीक है। अब इनको आपस में गुणा करते हैं तो पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है। यहाँ तक कितना आया पैंतालीस, तीन दूना छः और छः दूना बारह, ठीक है। पैंतालीस को बारह से गुणा कर लो, बारह पंजे साठ हासिल का छः और बारह चौक अड़तालीस छः चौवन, यानी पाँच सौ चालीस इसका एलसीएम आया। इसने कहा प्रत्येक दशा में चार शेष बचे, तो शेष बचे की जब भी बात करें तो हमेशा इसके अंदर जुड़ता है, तो क्या हो जाएगा अपने पास पाँच सौ चौवालीस, ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि एक 28 सेंटीमीटर व्यास वाले वर्ताकार तार को मोड़कर वर्ग बनाए जाने पर वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। देखो यहाँ पर एक वृत्त है जिसका व्यास कितना दे रखा है 28 सेंटीमीटर और उसको मोड़कर एक वर्ग बनाना है, ठीक है। तो बताओ इस बनने वाले वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, जबकि वृत्त का जो व्यास है वो 28 सेंटीमीटर। देखो व्यास अगर 28 है तो उसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी 14, क्योंकि व्यास की आधी त्रिज्या होती है। तो आर बराबर कितना है अपने पास 14। अब सबसे पहले वो तार लंबा कितना है वो हमें देखना है, ठीक है। और लंबाई पता करने के लिए उसकी हमें परिधि निकालनी पड़ेगी, और वृत्त की परिधि क्या होती है टू पाई आर, ठीक है। तो दो की जगह दो, पाई का मान बाईस बटा सात और आर है इसकी चौदह, सात दूना चौदह, बाकी गुणा कर दो, बाईस दूना चौवालीस दूना अट्ठासी, यानी वो जो तार है वो टोटल अट्ठासी सेंटीमीटर लंबा है। अब ये अगर इसकी वृत्त की परिधि है तो वर्ग की परिधि भी कितनी आएगी अट्ठासी, क्योंकि इसी को मोड़कर ये वर्ग बना रहा है, ठीक है। अब परिधि क्या होती है चार इंटू भुजा बराबर है अट्ठासी, चार गुणा में भाग में चला जाएगा और चार का भाग अट्ठासी में जाता है बाईस बार, यानी उस वर्ग की भुजा कितनी आई बाईस। तो ये पूछा है कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है भुजा का स्क्वायर, और भुजा है बाईस, तो बाईस का स्क्वायर होता है चार सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर, उसका क्षेत्रफल हो जाएगा। डी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना है कि अगर 18 व्यक्ति किसी कार्य को 8 दिन में पूरा कर सकते हैं तो 24 व्यक्ति उसी कार्य को कितने दिन पहले पूरा करेंगे, ठीक है। देखो अपने पास व्यक्ति कितने हैं अट्ठारह। और ये कितने दिन में पूरा करते हैं? आठ दिन के अंदर, ठीक है। और ये पूछ रहा है कि चौबीस आदमी उस कार्य को कितने दिन पहले पूरा करेंगे, तो देखो पता करेंगे पहले कितने दिन में पूरा करेंगे। एक्स व्यक्ति और समय तो हमेशा सीधा गुणा होगा, ये हो जाएगा अपने पास चौबीस एक्स बराबर अठारह इंटू आठ, चौबीस गुणा में कहाँ चला जाएगा? भाग में। आठ का भाग चौबीस में तीन बार और तीन का भाग अठारह में छः बार, यानी वो कितने दिन में पूरा कर देंगे? छः दिन में। लेकिन हमसे ये नहीं पूछा कि कितने दिन में करेंगे, हमसे पूछा है कितने दिन पहले पूरा करेंगे। तो देखो पहले आठ दिन में कर रहे थे, अब छः दिन में कर रहे हैं, तो कितने दिन पहले पूरा कर रहे हैं? दो दिन पहले। ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि नल ए एक तालाब को भरने में तीन घंटे लेता है, जबकि नल बी उसी भरने में छः घंटे लेता है। यदि दोनों नलों को चालू कर रखा जाए तो तालाब को भरने में कितना समय लगेगा, ठीक है। तो जो पहला नल है वो भरता है तीन घंटे में और दूसरा भरता है बी नल उसे छः घंटे में, ठीक है। और दोनों को अगर एक साथ चालू कर दिया जाए तो ये भरने में कितना समय लेंगे। तो सबसे पहले इनकी कार्य क्षमता निकालते हैं, और कार्य क्षमता क्या होती है इनका? एक घंटे का काम, ठीक है, एक घंटे का काम। और एक घंटे का काम कैसे निकालते हैं? जो काम कुल दे रखा है उसको उल्टा कर दो, तो एक भरता भरता है तीन घंटे में, तो तीन का उल्टा क्या हो जाएगा? एक बटा तीन, और छः का उल्टा एक बटा छः। अब दोनों मिलकर करेंगे, दोनों को जोड़ दो। जोड़ने के लिए एलसीएम लेते हैं, छः और तीन का एलसीएम छः, तीन का छः में दो बार, दो एक कम दो, और छः का छः में एक बार, एक एक कम एक, दो और एक तीन बटा छः। ये जो तीन बटा छः है ये दोनों नलों का एक घंटे का काम आया। अब पूरा काम निकालने के लिए वापस उल्टा कर दो, छः बटा तीन, तीन दूना छः, यानी दो घंटे के अंदर वो उसको भर देंगे। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना, किसी संख्या में उसका वर्ग जोड़ने पर छप्पन प्राप्त होता है तो वह संख्या बताओ, ठीक है। देखो किसी संख्या को हम क्या मान लेते हैं, एक्स। अगर हम इसमें जोड़ेंगे इसका वर्ग तो एक्स का स्क्वायर, तो हमें क्या मिलेगा, छप्पन, ठीक है। तो बताओ वह संख्या क्या होगी। देखो इसको ऑप्शन से भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर मान लो वो संख्या हम छः मानते हैं और छः में अगर छः का स्क्वायर छत्तीस, ठीक है, अगर वो जोड़ेंगे तो क्या छप्पन आता है, ठीक है, यहाँ पर आता है बयालीस। फिर सात है, सात में सात का स्क्वायर उनपचास, ये जोड़ेंगे तो अपने पास छप्पन आ रहा है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। और वैसे यहाँ से भी निकाल सकते हैं, देखो x square plus x minus छप्पन बराबर ज़ीरो, ठीक है। अब प्लस माइनस है तो दो ऐसी संख्या, ठीक है, प्लस माइनस है तो आंसर हमेशा प्लस माइनस में आता है। दो ऐसी संख्या जिनको गुणा करें तो छप्पन और जोड़े या घटाए तो एक आए, तो वो होगा आठ और सात, ठीक है। आठ को सात से गुणा किया तो माइनस का छप्पन आ जाएगा और आठ में से सात गया तो प्लस का एक। एक्स यहाँ लिख दो और एक्स यहाँ भी लिख सकते हो, ठीक है। अब एक्स का मान निकालना है तो एक्स बराबर ये तो माइनस का आठ हो जाएगा और ये प्लस का सात, ठीक है। तो माइनस में एक्स की वैल्यू नहीं होगी तो एक्स का सही मान क्या होगा, सात। अगला क्वेश्चन अपना अट्ठाईस सैंतीस एक्स और अड़सठ का औसत पैंतीस है तो एक्स का मान बताओ, ठीक है। देखो औसत क्या होता है, राशियों का योग बटा राशियों की संख्या बराबर होता है औसत, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कितनी संख्या है, चार, और अगर योग करते हैं तो अट्ठाईस प्लस सैंतीस प्लस अड़सठ प्लस एक्स, और औसत कितना दे रखा है, पैंतीस, ठीक है, बराबर में लिख दो पैंतीस। अब देखो यहाँ अगर इन सब नंबर को जोड़ते हैं तो ये हो जाएगा अपने पास आठ या चौबीस एक तेईस हासिल का दो और आठ और तीन ग्यारह और दो तेरह, एक सौ तैंतीस प्लस एक्स बटा चार बराबर है पैंतीस, ठीक है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा अपने पास एक सौ तैंतीस प्लस एक्स बराबर एक सौ पैंतीस को चार से गुणा किया तो एक सौ चालीस, ये प्लस का इधर आएगा तो एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ चालीस माइनस एक सौ तैंतीस, तो एक्स का मान कितना आया सात। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, कोई राशि किस दर से चार वर्ष में दुगनी हो जाएगी, ठीक है। अब देखो ट्रिक से करते हो तो चार वर्ष में वो दुगनी हो रही है तो कुछ नहीं करना है, सौ के अंदर जितना समय दे रखा उसका भाग दे दो, तो सौ में चार का भाग कितनी बार जाता है, पच्चीस बार, तो पच्चीस परसेंट की दर से वो दुगनी हो जाएगी, ठीक है। और अगर यहाँ मान लो अगर दर दे रखी है कि चार परसेंट की दर से दुगनी हो जाएगी तब भी सौ में चार का भाग दे दो, समय पता चल जाएगा। लेकिन अगर हम इसको तरीके से करते हैं तो देखो P into T R S I और अमाउंट, ठीक है। और फॉर्मूला आता है अपने पास P into T into R upon hundred बराबर होता है एस आई, ठीक है। यहाँ मूलधन पता नहीं है तो मूलधन को क्या मान लेते हैं हम, सौ। टाइम दे रखा अपने पास चार वर्ष, दर हमें पता करनी है और दुगनी हो जाती है, तो देखो सौ की दुगनी हो जाएगी मतलब वो मिश्रधन होगा, तो सौ का मिश्रधन कितना हो जाएगा दो सौ। अब मूलधन सौ था और मिश्रधन दो सौ, तो ब्याज कितना हुआ इसका सौ रुपये। आगे अपने पास चार में से तीन चीज़ें, इन्हीं को फॉर्मूले में रख दो, तो मूलधन है सौ, टाइम चार वर्ष, दर पता नहीं आर अपॉन हंड्रेड, और इसका ब्याज है सौ रुपये। सौ से सौ कट गया, चार गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग में, और सौ में चार का भाग जाता है पच्चीस बार, तो पच्चीस परसेंट उसकी दर होगी। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि पाँच की घात सात इंटू पाँच की घात चार भाजक पाँच की घात आठ का मान निकालिए। देखो अपने पास दे रखा है पाँच की घात सात इंटू पाँच की घात चार इंटू भाजक पाँच की घात आठ, ठीक है। देखो घातांक के अंदर आपने पढ़ा होगा कि गुणा में अगर आधार समान हो तो घातें जुड़ती है और भाग में आधार समान हो तो घातें घटती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इन दोनों में आधार समान है तो पाँच की घात सात और पाँच की घात चार क्या हो जाएगा, पाँच की घात ग्यारह भाजक पाँच की घात आठ, और भाग में आधार समान है तो घातें घट जाएगी, तो यह जाएगा पाँच की घात आठ, ग्यारह में से आठ गया तो तीन। लास्ट में अपने पास बचा पाँच का क्यूब, और पाँच का क्यूब होता है एक सौ पच्चीस। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि दो से तीन बटा चार का पारस्परिक को ज्ञात कीजिए, ठीक है। पारस्परिक किसको बोलते हैं, इनके व्युत्क्रम का मान ज्ञात करना है, ठीक है। अपने पास दे रखा है दो से तीन बटा चार और इसका व्युत्क्रम हमें पता करना है। तो सबसे पहले मिश्र भिन्न है, इसको सरल करेंगे, चार दूना आठ और तीन ग्यारह बटा चार, और ग्यारह बटा चार का व्युत्क्रम क्या होता है, देखो व्युत्क्रम होता है संख्या को उल्टा करना, और ग्यारह बटा चार का उल्टा क्या होगा, चार बटा ग्यारह। ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन अपना कि यदि एक हज़ार एक में अट्ठारह का भाग दिया जाए तो भागफल क्या होगा, ठीक है। देखो एक हज़ार एक में अगर हम अट्ठारह का भाग देते हैं तो भागफल क्या होगा, शेषफल क्या होगा, ठीक है। देखो अट्ठारह पंजो नब्बे बच गया अपने पास दस, एक नीचे उतार दो, ठीक है। फिर वापस अठारह पंजो नब्बे अपने पास कितना बच रहा है, ग्यारह, तो कितना शेषफल बचेगा, ग्यारह। ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना, एक साइकिल को दो हज़ार आठ सौ पचास रुपये में बेचने पर दुकानदार को चौदह परसेंट का लाभ होता है तो क्रय मूल्य क्या होगा, ठीक है। देखो प्रतिशत दे रखा ऑलरेडी, तो क्रय मूल्य को क्या मान लेते हैं हम, सौ रुपये, और चौदह परसेंट का लाभ हो रहा है तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, एक सौ चौदह। हानि होती तो घटाना है, लाभ होता है तो जोड़ना है। अब इसने कहा कि अट्ठाईस सौ पचास रुपये में बेचने पर, तो बेचना क्या होता है, विक्रय मूल्य, तो विक्रय मूल्य है अट्ठाईस सौ पचास, तो बताओ क्रय मूल्य कितना होगा, एक्स वजर गुणा कर दो तो एक्स बराबर हो जाएगा सौ इंटू अट्ठाईस सौ पचास बटा एक सौ चौदह, ठीक है। जो कट रहा है उसको काट दो, दो से कट रहा है ये, ये हो जाएगा दो पाँच दस, दो सात चौदह और दो पाँच दस जीरो का जीरो, ठीक है। अब देखो सत्तावन किससे करता है, उन्नीस से, ठीक है। क्या उन्नीस का भाग इसमें जाता है या तीन से कटता है, तो तीन से काट दो पहले, तीन एक कम तीन और तीन नम सत्ताईस और तीन नम सत्ताईस बच गया एक, तीन पंजो पंद्रह जीरो का जीरो और उन्नीस पंजो पचानवे जीरो का जीरो, पचास को पचास से गुणा किया तो ढाई हज़ार, ठीक है। तो उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, ढाई हज़ार। बी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि एक सौ तीस रुपये को ए बी सी में इस प्रकार बांटा जाना है कि ए को बी से बीस रुपये अधिक तथा बी को सी से दस रुपये अधिक मिले, तो बताओ बी को कितना मिलेगा, ठीक है। देखो ए बी और सी इन तीनों में बांटना है कितने रुपए, एक सौ तीस रुपये, और इस तरीके से बांटना है कि ए को बी से बीस रुपये ज़्यादा मिलने चाहिए, ए को बी से बीस रुपये ज़्यादा और बी को सी से दस रुपये ज़्यादा मिलने चाहिए। तो सबसे कम किसको मिल रहा है, सी को। सी का हम क्या मान लेते हैं, एक्स। अब अगर बी के पास दस ज़्यादा है तो एक्स का दस ज़्यादा कितना होता है, एक्स प्लस दस, और ए के पास बीस ज़्यादा है तो एक्स प्लस दस का बीस ज़्यादा कितना होता है, एक्स प्लस दस प्लस बीस, ठीक है। और इन तीनों को जोड़ते हैं तो जोड़ने पर आना चाहिए टोटल एक सौ तीस रुपये की कुल धन है एक सौ तीस रुपये। अब इस समीकरण को सरल कर लेते हैं। देखो एक्स एक्स और एक्स कितना एक्स हो गया, तीन एक्स प्लस दस बीस तीस, तीस और दस चालीस बराबर है एक सौ तीस। ये प्लस का इधर आएगा तो माइनस का चालीस, तो तीन एक्स बराबर आया अपने पास नब्बे और तीन गुणा में कहाँ चला जाएगा, भाग में, ठीक है। नब्बे में तीन का भाग जाता है तीस बार। एक्स की वैल्यू कितनी आई, तीस, तो मतलब सी को कितना मिल रहा है, ए बी और सी में से सी को मिल रहा है तीस और बी को दस ज़्यादा है तो तीस और दस चालीस, और चालीस से बीस ज़्यादा तो चालीस से बीस ज़्यादा होता है साठ, यानी ए को साठ, बी को चालीस और सी को तीस। तो ये पूछ रहा है कि बताओ बी को कितना मिलेगा, तो बी को कितना मिलेगा, चालीस रुपये। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन अपना, एक चतुर्भुज के कोण एक अनुपात चार अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है, तो बताओ पहला कोण कितना होगा। देखो पहला कोण है एक, फिर चार, फिर दो और फिर तीन, ठीक है। अब देखो चतुर्भुज के चारों कोण, ठीक है, एक चार दो और तीन, तो इन कोणों का योग क्या हो रहा है, अनुपातों का योग चार और एक पाँच और दो सात और तीन दस, और वास्तव में जो चतुर्भुज के चारों कोण हैं उनका योग क्या होता है तीन सौ साठ, तो कुल के नीचे कुल। अब देखो दस में से जो पहला वाला कोण है वो कितना है, चार का, ठीक है, तो तीन सौ साठ में से कितना होगा, एक्स वजर गुणा कर दो तो एक्स बराबर हो जाएगा तीन सौ साठ, ठीक है, दस एक्स बराबर तीन सौ साठ, दस गुणा में भाग में चला जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, तीन छत्तीस डिग्री का पहला कोण होगा छत्तीस डिग्री का, ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। और लास्ट क्वेश्चन है आज का अपना कि पेड़ों की एक पंक्ति में एक पेड़ बाईं ओर से सातवां है और दाईं ओर से चौदहवां है, तो बताओ पंक्ति में कुल कितने पेड़ हैं, ठीक है। देखिए एक लाइन है, इस लाइन के अंदर ये लाइन है, इसके अंदर एक पेड़ है जो बाईं ओर से सातवां है, ठीक है। तो देखो इधर बाईं ओर होता है और इधर दाईं ओर है, ठीक है। तो बाईं ओर से तो उसका नंबर आता है सातवां और दाईं ओर से इधर आता है उसका नंबर चौदहवां। तो बताओ उस पंक्ति में कुल कितने पेड़ है। देखो यह एक ही पेड़ की बात कर रहा है, इधर से सातवां है और इधर से चौदहवां है। देखो यहाँ पर अगर इसका नंबर इधर से सातवां है तो इधर कितने पेड़ है टोटल छः, और अगर इधर से इसका नंबर चौदहवां है तो इधर कितने पेड़ है तेरह, और एक ये खुद हो गया। अब देखो तीनों को जोड़ लो तो टोटल पेड़ कितने हो रहे हैं बीस। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, नए हो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।